हेलो फ्रेंट्स आज जो मैं आपके लिए रेस्पी लेकर आई हूँ वो है लहसुन का अचार गार्लिक पिकल ये पिकल मेरे मम्मी बनाएंगे इसके लिए जो हमें इंग्रेडिंस चीए वो हैं लगवग आदर किलो लहसुन दनिया के दाने, अजवाइन, जीरा, मेथी के दाने, काली सर्सों, नमक स्वादा उनसार, एक चमचीनी, हल्दी, मिर्च, लाल मिर्च का पाउडर और हरी मिर्च यह आप हरी मिर्च ऑप्शनल है, यह आप अवोइड भी कर सकते हैं और मिर्च आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालनी है, अब सबसे पहले हमने क्या करना है, एक कडाई रख लेनी है, उसे गरम करना है, उसमें हम यह सारे खड़े मसाले डालेंगे, धनिया, इ फिर यह हम मेथी के दाने डालेंगे, इनको चलाते रहना है साथ में, जीरा, अजवाइन, काली सर्चों, इन सब को डालके हमने अच्छे से इनको भून लेना है, कोहलाते हुए, देख सकते हैं, मेरी ममा इनको ही ला रहे हैं, जब तक यह जले नहीं, गैस को हमने धीमा किय आप चाहें तो इसमें हींग भी डाल सकते हैं, हींग हमें पसंदी है, इसलिए हमने डाला नहीं, अब यह सारे दाने बूच चुके हैं, अब इन सब को हम मिला कर ग्राइंड कर लेंगे, अब हमने यह मसाले सारे जो हमने गरम किये थे भूने थे उनको आमने पीस लिया है, यह जो लसुन का चाहर है, इसे हम वाइट सिर्का में बना रहे हैं, यह देख सकते हैं, हमने वाइट सिर्का लिया है, और इस वाइट सिर्के में हम डालेंगे लसुन अधुरक का पेस्ट, यह आप चाहें तो डाल सकते हैं, ना चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं, अब सब नमक डालेंगे अपने स्वादावन साथ हल्दी डालेंगे एक चम्मच अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें लसुन और नमक वाले सिर्के में हम डाल देंगे लसुन फिर हम इसमें लाल स्मिच डाल देंगे यह अपने स्वाद के अकॉर्डिंग्ली डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे लसुन अधरक का पेस्ट यह ऑप्चिनल है फिर इसको थोड़ देर चिलाएंगे ताकि इसकी स्मेल निकल जाए और इसमें हम हरी मिर्च भी डाल जाएंगे थोड़ी चीनी और फिर यह कुटा हुआ सारा मसाला डाल देंगे सब मसालों को मच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे दीमी आंच रख्यू हूं यह मैंने अब देख सकते हैं कि देखने में बहुत ही कलरफूल है और मेरे ममी बहुत ही डिलिशियस अचार बनाते हैं यह हमारी सेहत के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है सर्दियों के मौसम में तो बहुत ही गरम होता है यह और बहुत ही अच्छा होता है हमें सर्दी से बचा के रखता है गार्लिक वैसे भी हमारे लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है इसको लगवग हम पांच यह दस मिनिट चिलाएंगे और फिर इसको डखके बंद कर देंगे अब आप देख सकते हैं कि यह चार बन के त्यार हो गया है में गैस बंद कर दी है इसका कलर बहुत ही अच बहुत ही इसको एक जार जब ही ठंडा हो जाएगा ठंडा करके इसको जार में डाली जिए आप सीशे के जार में डाल सकते हैं जो भी जार आपके पास अब लेबल है उसमें डाली चिए अगर आपको यह चार की रश्पी पसंद आई हो आप इसे जुरूर लाइक कीजिए घर पर ट्राइ कीजिए और मेंने चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप फर्दर वीडियो पाते रहें थैंक्यू अब आप देख सकते हैं कि यह अचार बनके त्यार हो गया है मैं जाल गया है अगर आप इसको देखने में बहुतिस्ट लग रहें आप इस जुरूर लाइक कीजिए घर पर ट्राइ किजी और मेंने चैनल को अगर आपने आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजी और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप फर्